Next topic is logic gates. Logic gates are the basic building blocks of digital computers. Logic gates operate on two voltage levels and process digital signals which represent binary digit 0 and 1. ये क्या करते हैं, जब भी आप डिजिटल Computer में कोई भी गेट्स बनाते हैं तो उनके बेसिक चीज़ें जो होती हैं वो Logic Gates होते हैं। ये दो वोल्टेजेस पे ऑपरेट करते हैं, या फिर ज़ीरो पे या वन पे। या तो आपका इनपुट आउटपुट ज़ीरो होगी या आपकी इनपुट या आउटपुट वन होगी। Digital logic and logic gates. Digital logic क्या करता है, आपने अगर कोई डिजिटल लॉजिक में क्या होगा, अगर आपने कोई कैलकुलेटर बनाना है, Computer, डिजिटल वॉचेस बनानी है, उसके लिए आप डिजिटल लॉजिक यूज़ करते हैं। लेकिन जब आपने कोई भी डिजिटल सर्किट्स बनानी है उसके लिए आप डिजिटल Logic Gates आप यूज़ करते हैं, जिसमें या तो आपकी इनपुट होगी ज़ीरो या फिर आपकी आउटपुट होगी ज़ीरो या वन में से कोई भी, ऑफ या फिर ऑन, उसको आप लो और हाई भी कहते हैं। अब हमारे कुछ बेसिक Logic Gates हैं, ये कौन कौन से होते हैं, एंड और not gates. And gate में क्या होता है, आपकी दो इनपुट्स होती हैं और एक आपको आउटपुट मिलती है। या तो आपकी इनपुट्स लो हो सकती है, हाई हो सकती है, या दोनों लो हो सकती हैं, दोनों हाई हो सकती हैं। इसमें क्या होगा, आपकी जो आउटपुट है वो आपको इसी सूरत में सिर्फ हाई मिलेगी जब आपकी दूसरी दो इनपुट्स जो हैं वो हाई होंगी, अदरवाइज आपको ये लो ही मिलेगी। और एंड गेट जो है इसको हम किससे सिंबल सिंबलाइज करते हैं, मल्टीप्लिकेशन से। और गेट को आप करते हैं प्लस से। इसमें क्या होता है, आप दो ही इनपुट्स यूज़ कर रहे हैं, आप ज़्यादा इनपुट्स भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें भी अगर आपकी क्या होगा कि अगर आपकी एक में इनपुट लो होगी तो आपको आंसर हाई ही मिलेगा। ठीक है, जैसे आप वन प्लस ज़ीरो करते हैं तो आपको आंसर वन ही मिलता है। एक आपकी हाई है, एक आपकी लो है, लेकिन आपको आंसर हाई ही मिल रहा है। लेकिन जब आपकी दोनों लो होंगी तो आपको आंसर लो मिलेगा। ठीक है, जो आपका not gate है इसमें क्या होगा, अगर आपकी जो आउटपुट इनपुट है वो आपकी लो है, हाई है तो आपको लो मिल जाएगी, और अगर आपकी लो है तो आपको हाई मिल जाएगी। ये आपका ऑपोजिट हो जाएगा। इसका ये वाला आपका सिंबल है, इसमें आपने एक ट्रायंगल बनानी है, उसके आगे एक आपने सर्कल लगाना है। इसका आपका इस तरह का सिंबल है और का, और ये आपका एंड गेट का सिंबल है। नेक्स्ट है आपका ट्रुथ टेबल। ट्रुथ टेबल क्या करता है, जैसे हमने पीछे एंड और और not gate पढ़े थे, उनको एक टेबल में कन्वर्ट करता है। जैसे आप सपोज करें आपने, आप एंड गेट कर रहे हैं, उसमें क्या है, आपकी एक्स, वाई और जेड आपकी आउटपुट है। इसमें आपने लिया zero zero one one zero one zero one. अब ये हमारा एंड है, मतलब कि हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो एक भी आपकी इनपुट आउट इनपुट जो है वो आपकी ज़ीरो होगी तो आपका आंसर ज़ीरो ही आएगा, लो ही आपका आंसर आएगा। लेकिन अगर आपकी दोनों हाई हैं तो फिर आपका हाई आएगा। इसी तरह ही जैसे आपका और गेट, अगर आप इसी को ही और में ले लेते हैं, उसकी अगर आपकी दोनों ज़ीरो हैं, दोनों लो हैं तो आपका लो आएगा। एक अगर आपकी हाई है तो आपका हाई ही आएगा। इसमें भी एक हाई हाई और दोनों हाई हैं फिर भी आपका हाई आएगा। लेकिन जैसे अगर आपका not gate है उसमें क्या होगा, अगर आपकी इनपुट ज़ीरो है तो आपका आउटपुट वन आ जाएगी, अगर आपकी इनपुट हाई है तो आपकी आउटपुट लो आ जाएगी। इसमें ऑपोजिट हो जाएगा। ओके, ये सारी इंस्ट्रक्शंस उन्होंने आपको यहाँ पर बताई हैं। ये इनपुट्स उन्होंने थ्री इनपुट्स ली हैं और उसकी आउटपुट ली है। इसमें उन्होंने बताया है zero one zero one double zero और वन ज़ीरो वन की सिर्फ आपकी वन आउटपुट आएगी, इसके अलावा बाकी सब की आपकी ज़ीरो आउटपुट आएगी। ओके बेटा, थैंक यू।